कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि विद्धि एनम इह वैरिनम इस विश्व में है अर्जुन तु इस काम कआम को ही मुख समझ भोग विलाश्व को ही मुख समझ संसार को बोगनी की प्रवर्ति भोकता रहम यगतप्साम डूर्ज भ्लोक महेश्वर्ब्य ही अनंत इनम्मानों के भोकता एक मात्र स्रीकृष्ण नहीं हम भगवान की शरण में रह करके बगवान के चरणों में रह करके हम सभी प्रकार आनंदित हो सकते हैं बगवान से अलग हो करके तो हम संसार के भोगों में काम वासनाओं में उत्रेंगे फिर काम क्रोध मद मोह नात नरक के पंथ फिर यह नरक में ले जाने वाले इसे दोते हैं जितने भोग विलाशन इसलिए भगवान स्षै कर्शन कहते हैं एसाम तुंत गत्रोह पापं जनाराम पूर्ण कर्म्णां क्या पाइस activities करते करते पूल्ण धर्म करते करते दया धर्म करते करते निश्काम करम करते करते परोपकार करते करते जिनके पाप नश्ट हो गए हैं पूरी तरह से पापों का फ़लाना बंद हो गया है ऐसे व्यक्ति मेरी शरण मा आते और मुझे ऐसे ही व्यक्ति द्वंदों से मुक्तो पाते हैं इच्छा द्वेस जैसे द्वंद से मुक्तो पाते हैं उनके इर्दे में इच्छा की जगे मेरी सेवा और द्वेश की जगा मेरा प्रेम उनके इर्दे में भर जाता है तेसाम द्वंद्गता तेसाम ते द्वंद्मो निर्मुकता ऐसे ही वेक्ती जिनके पाप होगा पापों का फ्रलाता बंद हो गया है यही पाप पूर्णता जल गये हैं 波 एसी वेक्टिति दुंद से परे होते हैं तिया दुंद मौ निर्मुकता है और यह दुन इच्छा दोषिस से जो परे हो ग गैंए व्यृत इमां द्रडवरता है थो फिर विक ग्यक्ति मुझे द्रडवच द्रडव्रत द्रडवरत संक्कल्प ले करके कि बहुत हो गया बार बार इस संसार का बोग किया है इस बार नहीं करूंगा बहुत जनम बिच्छुडे थे माधो ये जनम तुमारे लेखे बहुत जनम बिच्छुडे थे माधो ये माधो बहुत जनमों से हम आपसे दूर रहे हैं आपको भूल गए इस संसार में पाप को अपना लिया विसे भूगों को अपना लिया बैमनुष्यता को धारण कर लिया अभी इस जनम में हम आपकी शर्ण मा आना चाते हैं ऐसा व्यक्ति मेरी शर्ण लेता है और द्रववरत लेकर के मेरा भजन करता है मुझे पानी की मेरे धाम में आने की कौशिश करता है इस संसार के जनम मरण जराव्यादी से छूटने के मिनठाए और छोड़ जाता है त्य दुन से परें हो जाता हैं मि मेरी फ्रेम भरी सेवा और मेरा प्रेम समाइथ हो जाते हैं ऐसा ही व Marilyn मुझे प्राप्त करता है जो द्रवरत लेकरते मेरा भजन करता है ये भ्हवान कह रहे हैं Со प्वंत गतं पापं जनानाम पुर्ण कर्मनाम ते द्वंद मोह निर्मुक्ता भजन ते माम धड़वर्ता ऐसे लोग मेरा भजन करते हैं जरामरण मोक्षाय मामा सृत्नियत अंतिये ते ब्रह्म तब विदो कृष्णम अध्यात्मं कर्मुचाखिलं फिर भगवानी कहा कि ऐसी व्यक्ति मेरे आश्यम में रहकर के मेरी शर्ण में रहकर के जनम जरामरण मोक्षाय मामा सृत्तियत अंतिये जरायनी बुड़ापा मरण यानी मृत्यों इनसे मुक्त होने के लिए मेरे आश्यम में आते हैं मेरी शर्ण में आते हैं और यतनती प्रियत्न करते हैं मुझे प्रसंद करने का मुझे रहाने के लिए मेरी सेवा करके मुझे पुष्प अरपन करके मेरा भजन करके मेरा कीरतन करके मेरा नाम का जब करके नाचते हैं मेरे मंदिरों की मूर्तियों के सामनी मेरा ने गुम्रू बांद लिये थे भगवान कर जाने के लिए गुम्रू खरीद लिये थे चित्त औरगण उदैपुर की बाजार में से बांद लिये पाओं में नाचती थी राजकुमारी थी पत्रानी थी चित्त औरगण की राजकुमारी थी उदैपुर की पत्रानी थी पाओं में गुम्रू बांद लिये थे वो स्री कृष्ण को रिजाने के लिए नाचती थी गाती थी नाचती थी पागलों की तरह रोती थी जैसे सब लुट गया सब छुट गया कब मिलेंगी मुझे मेरे मादव मेरो तो गिर्धर गोपाल दूसरों न कोई जाके सिर्पे मोर मुकुट मेरो तो पति सोई छान दई कुल की कानी कहा करेगो कोई संतन ढिंग बैट बैट लोकलाज खोई अस्वन जल सीच सीच भक्ति बेल वोई अब तो बेल फैल गई आनंद फलोई दासी मीरा लाल गिर्धर तारों मोही अब तो प्रभु मुझे अपना लो अपनी दुलन की तरह आजाओ वर्दों मेरी मांग में सिंदूर मीरा बाए ने बांद ली थे गुमरू तग गुमरू बांद मीरा नाचीरे लोग कहें मीरा भईर बावरी सास कहें कुल नासीरे पग घुमरू बांद मीरा नाचीरे विशका प्याला राणा ने भेजा पी गई मीरा हासीरे भवान के प्रेम में जो पागल होते हैं उनके लिए विश क्या करेगा समाज का अपमान क्या करेगा उनको मान समान की परवा नहीं रहती बिस्पान भी कर जाते हैं कौन संत है जिसने संसार का बिस्पान नहीं किया संसार में उनके उपर पत्थर पैंके उनको जहर दिया उनको मारा कतल किया फासी दी जीसस को फासी मंसूर के हाथ पाउं काटे फासी पलटका दिया कि सुक्रात को जहर पिला दिया मीरा को जहर पिला दिया बुद्ध भगवान को मारने की चेश्टा की गुरुनानक देव जी के ऊपर भी चट्टान खिसका दी मारने के लिए उन्होंने अपनी एक उंगली के इशारे से वो चट्टान को रोका शक्तिवान थे शक्तिवान हैं क्योंकि भगवान के ही जो स्वरूह है वो शक्तिवान है जो पवित्र प्रम पवित्र हैं वो शक्तिवाने पवित्रता में शक्ति होती है जरा मरन मोक शाय तो इस जहर सब को पीना पड़ता है और संसार के पास है क्या जहर ही तो है जिसके पास जो होगा वो ही तो पिलाएगा अम्रित तो मिलता है महापुर्शों के पास शुद्ध भक्तों के पास संसार के पास कहा मिलेगा संसार के पास मिलेंगी बीडी सिग्रेट शराब गांजा भान तंबाकु मांस मटन बीफ ब्लड जुवा ताश के पत्ते और चम्रे का व्यापाहर यह सब जहर है तो संसार देगा क्या इच्छा द्वेस वो अपने को राजा गोसित करने के लिए बड़ा गोसित करने के लिए वो भगवान के भी सामने तल्वार लेके आ जाएगा रावन राम के सामने आ गया इरणा कश्यको भी आ गया भगवान को तल्वार लेकर के खड़क ले लिया आत्मी खड़क निकाल ली जैसे इनर सिंग भगवान प्रगट रुए लिए भगवान के आगे उसकी खड़क क्या करेगी लिंग्स करेंगे क्या इए विचारे करेंगे क्या संसार वाले इनके पास जहरी तो है तो जहरी फिलाएंगे कैंगे तो संतों को मारें गाली देंगे जूटे लांचन लगाएंगे काला मू कर देंगे गदे पेcilu निकाल देंगे बिठागे किले कि संत अमरत प्लाना चाहता है अमरित इनको भाता नहीं जैसे गदे को कोई घी पिलाए और गदा कहें कि क्या करते हो मेरी गर्दन को तोड़ रहे हो ऐसा ही हाल है तो पिर गदा दुलत्ती मारेगा नकारेगा अमरित पीने से लेकिन बगवान कहते हैं कि जो मेरे आश्रे में रह करके बगवान का आश्र है यहीं बगवान की शरन बगवान की शरन तभी मानी गई है जब कोई व्यक्ति बगवान की किसी शुद्वक्त के चल्णों में जाके मात अटे के प्रणाम करे गुरू रूप से स्विकार करे तो बगवान की शरन मानी जाती है बगवान की शर्ण डाइरेक्ट नहीं मिलती शास्त्रों में मना किया है बगवान की किसी शुद्ध वक्त की शर्ण में जाने से ही बगवान की शर्ण मिलती है डाइरेक्ट एपर्च नहीं होती इसलिए बगवान स्वयम गुरू बनाने की शिक्षा देते हैं गुरु बनाए कुष्ण बल्राम संदीप नी मुनी के आश्रम में गए शिक्षा लेने बेशक उन्होंने चौसट दिन में चौसट कलाएं प्राप्त करी उनके पास तो कलाओं का बंडार पहले से ही है उनको जरुत नहीं लेख शिक्षा देने के लिए समाज में चौसट दिन में चौसट कलाओं कोई प्राप्त कर सकता है ये भी इशारा किया बगवान ने बगवान ने इस दरदाम पर जब थे प्रगट हुए तो सभी ऐसी लेलाएं की जो सभी नर और देवताओं से और दानवा से ब्रह्मा जी से सबसे एक-एक हाथ उपर थी उससे ज्यादा नहीं वो चाहे तो अज्जारों में उपर कर दें नहीं एक हाथ उपर समझाने के लिए कि मैं भी तुम जैसा ही हूँ लिए देखो मैं भी तो गुरू बना रहा हूं चाहे चौसट दिन के लिए हैं सही चौसट कलाओं के लिए सही राम के भी गुरू थे गुरू बिन गती नहीं होती गुरू बिन ग्यान नहीं मिलता गुरू बिन एंकर कौन काटेगा तुम्हारा कोई कहता है स्रीडी के साहे बाबा मेरे गुरू जी है मैं गता हूं तुम अभी 40 वर्स के हो शिड़ी के साहिबाबा को 100 वर्स दे उपर हो गए वो तुमारे गुरु का पन गए बुलो महाराज अन्हें गुरु मान रखा है उनकों। अच्छा चलो ठीक गुरु मान रखा है। फिर गुरु जी नी गुरु मान रखा है। तो गुरु हो एक पवित्र भqत होता है बगवान का। तो उसकी पवित्रता तुमें भी तो तुमारे उपर भी तो उतरनी चाहिए। तुम तो शराप पी रहे हो, मांस खा रहे हो, जूट बोल रहे हो, बेहिमानी कर रहे हो, चोरी कर रहे हो, दुनिया को सता रहे हो, तुम कैसे उनके शिष्ष होगे? शिष्ष का धर्म है, क्यों भगवान की शरण में रहे हो, अपने गुरु के इंस्ट्रेक्शन्स का पालन करें, पवित्रता को अपनाए, गंदगी को साफ करें, धर्म को अपनाए, अधर्म को नश्ट करें, तो लोगों ने ऐसे धार ना कर रखिये, कि हम तो मानते हैं स्रीडी के साहिवावाग, कोई बलता हम जलाराम बापू को मानते हैं, तो जलाराम बापू तो अभी नहीं है, तो कोई बलता हम जगत गुरू, स्रीकृष्ण जगत गुरू माराज उनकी चरुणों में, तो फिर स्रीकृष्ण बहुआन ने गीता बोलिया, अपने शिश्य के लिए, तो शिश्य बनो, अर्जुन की तरह, तो बहुआन स्रीकृष्ण के इंस्रेक्श्शन का पालन करो, उनके आदेशों का फालन करो उनकी शिक्षा को स्वीकार करो भगवान कह रहे है कि मेरे आश्रे में रह करके जो जरा मरण से छुटकारा पाना चाहता है उसे मेरे आश्रे में रहना चाहिए मेरी शर्व में रहना चाहिए मेरी शर्व में रह करके मेरा भजन करना चाहिए मेरी सेवा करनी चाहिए मेरा कहा मानना चाहिए मुझसे प्रेम करना चाहिए मेरी चरण सपर्ष करनी चाहिए मेरी शरण में रहना चाहिए मेरे पर डिपेंड रहना चाहिए जो कुछ मांगना है मुझसे मांगे कुछ निवेदन करना है मुझसे करे मावा सुर्थियतंति है जरा मरण मुक्षा है जरा मरण से मुक्त होने के लिए कि बार बार जनम बार बार मरण इससे मुक्ष प्राप्त करने के लिए छुटकारा पाने के लिए भगाई स्री कुष्टन कह रहे कि मेरी शर्ण में रह करके यतन करना चाहिए मेरी शर्ण में रह करके ये जरा और मरन से मुक्त होने का प्रयास करना चाहिए यानि मेरे भजन करनी चाहिए मेरे सेवा करनी चाहिए मेरे नाम जिप करना चाहिए मेरा कीरतन करना चाहिए ध्यान करना चाहिए यद करवसी यदशनासी यद जुवसी ददास्या यद अपश्यसी कौन तद कुछ सुमद अरपडम अरे खुंती के नंदन अर्जुन जो तू कुछ खाता है करता है देता है तपता है उसम मेरे लिए कर तेरी सारी दिंचरिया मेरी